नमस्कार, Jammu samvad में आपका स्वागत है और मैं हूं ललित खजूरिया। क्या जम्मू कश्मीर के भारतीय जनता पार्टी के नेता लोगों से झूठे वादे करते हैं, झूठे आश्वासन देते हैं? क्योंकि Dr.Jitender Singh का जो बयान इन दिनों वायरल हो रहा है, उस पर अब जबरदस्त राजनीति शुरू हो गई है। दरअसल जब रियल एस्टेट समिट यहां पर हुआ तो Dr.Jitender Singh जी ने, जो केंद्रीय मंत्री हैं, पीएमओ हैं, उन्होंने बाकायदा एक बयान दिया। उन्हें, उन्होंने कहा कि हमारी बिरादरी के लोग, हमारे ही नेता जब जनता से झूठे वादे करते हैं, उन्हें आश्वासन देते हैं, तो फिर बहुत मुश्किल, अ, हो जाती है। ये इशारा जो था, ये किस तरफ था? ये किन नेताओं पर उनका तंज था? ये किन नेताओं पर उनका निशाना था कि जिनके लिए कह रहे थे कि झूठे वादे कर देते हैं, ये झूठा वादा करते हैं, झूठा आश्वासन देते हैं लोगों को, सच नहीं बताते हैं और फिर हमें ज्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। ये इशारा इशारों में कहा कि जब, अ, उन्हीं के बिरादरी के, यानी कि उन्हीं की बिरादरी कौन, उनकी बिरादरी क्या है? उनकी बिरादरी तो भारतीय जनता पार्टी है ना। तो भारतीय जनता पार्टी जम्मू कश्मीर के जो नेता हैं उन्हीं पर तो सवाल उठा रहे हैं। तो क्या जम्मू कश्मीर के जो नेता हैं वो पब्लिक से झूठा वादा कर रहे हैं? ये सवाल है और इस सवाल पर मोहर, क्योंकि जवाब तो जम्मू कश्मीर के नेताओं ने नहीं दिया, लेकिन मोहर जो लगाई है वो Dr.Jitender Singh ने लगाई है कि इनकी वजह से ये जो झूठ बोलते हैं, इनकी वजह से उन्हें परेशानी होती है। यानी कि केंद्र सरकार, यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार, उन्हें मुश्किलों का सामना करना पड़ता है जम्मू कश्मीर में जब ये लोग झूठा आश्वासन देते हैं, झूठा वादा करते हैं, झूठी एक उम्मीद जगा देते हैं लोगों में। तो निशाना किस तरफ था? क्या ये निशाना जम्मू कश्मीर यूटी के, जो जम्मू कश्मीर भारतीय जनता, जम्मू कश्मीर यूटी जो भारतीय जनता पार्टी है उसके अध्यक्ष Ravinder Raina जी पर था या फिर दूसरे नेताओं पर? क्योंकि आपने देखा होगा कि Dr.Jitender Singh जब भी जम्मू का, जम्मू कश्मीर के दौरे पर आते हैं या फिर अपने निवास पर आते हैं तो बहुत कम, बहुत कम अपने नेताओं से मिलते हैं। क्या यही वजह है इन नेताओं से ज्यादा मुलाकात नहीं करने का? क्योंकि एक पीएमओ और वो भी अपने यहाँ के क्षेत्र का केंद्रीय मंत्री और यहाँ के सांसद हैं, वो अपने नेताओं से मुलाकात तक नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि वो शायद यही वजह है कि ये नेता झूठे वादे कर देते हैं, लोगों को आश्वासन दे देते हैं और फिर उन्हीं के लिए मुश्किल पैदा हो जाती है। आपको याद होगा कि पिछले दिनों, अ, जो बीएसएफ, सीआईएसएफ के जो एस्पिरेंट्स थे, उन्होंने जिस तरह से प्रदर्शन किया था, वो जो प्रदर्शन था वो Dr.Jitender Singh के घर के बाहर प्रदर्शन कर दिया था, वहाँ पर उन्होंने तंबू लगा दिया था भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर के बाहर। लेकिन उन्हें आश्वासन दिया गया कि हम इस मसले को हल कर देंगे। जो 2000 की, मैं कहा 2000 के करीब जो और पोस्टर निकाले उसका वादा दिया गया था। ये किसने दिया था? किसने उस स्ट्राइक को जब यहाँ पर इन्होंने यहाँ पे पुल के नज़दीक जब इन्होंने प्रोटेस्ट किया था पुलिस लाइन के करीब वहाँ पर, तो कौन गया था उनके पास? डॉक्टर अपने Ravinder Raina जी तो गए थे, उन्होंने तो वो प्रोटेस्ट यहाँ पर करवाया था, बंद करवाया था, यहाँ से उन्होंने उठवाया था और फिर इनको पुलिस लाइन पर लेकर चले गए थे। तो ये किसने करवाया था? Ravinder Raina ने, उन्हीं ने आश्वासन दिया था। और ये शायद Ravinder Raina जी की तरफ उनका इशारा था, Ravinder Raina जी की ही तरफ उनका निशाना था कि भाई साहब माफ कीजिए, मत कीजिए इतने वादे, मत झूठी दिलासा दीजिए, परेशानी हमें हो जाती है। क्योंकि एक मंजा हुआ राजनेता जो है वो कभी नाम नहीं लेता, क्योंकि अगर अपने ही लोगों के नाम लेना शुरू कर दें कि जनाब आपकी वजह से ये होता है, तो पार्टी जो है वो गुटबाजी में भी नजर आ सकती है, पार्टी में जो तलखी जो है नेताओं की वो यहाँ पे दिख सकती है। हालांकि Ravinder Raina जी से भी किसी चैनल के रिपोर्टर ने पूछा कि जनाब ये आपकी तरफ था, वो कहते नहीं हमारी तरफ नहीं था, ना ही गृह मंत्री अमित शाह जी की तरफ। और भाई सबसे बड़ा सवाल है, गृह मंत्री अमित शाह जी ने यहाँ पे क्या करना है? उन्होंने कौन सा वादा यहाँ पर किया है? उन्होंने तो ये वादा किया ना कि परिसीमन आयोग की रिपोर्ट आएगी जब, तो फिर उसके बाद चुनाव होंगे और उसके बाद यहाँ पर वो हो जाएगा, विधान यहाँ पे स्टेट स्टेटहुड मिल जाएगा, स्टेट बन जाएगी। यही वादा किया था ना, तो वो तो चल रहा है ना। लेकिन आपके जो वादे हैं, जो वो कह रहे हैं कि हमारे लिए प्रॉब्लम हो जाती है, वो मैं बता देता हूं। पहला वादा जब ये अध्यक्ष बने, पहला वादा था, वो वादा इतना जबरदस्त था कि सबको लगा कि Ravinder Raina जैसा ऊर्जावान, तेजस्वी और कर्मठ नेता जम्मू कश्मीर में है ही नहीं। पब्लिक ने भी पूरे जोर उस वादे की जो थी डंके की चोट पर था कि हाँ ये सब कुछ होगा। हमने भी रिपोर्टिंग की थी कि अब ये ये वादा तो पूरा हो गया। वो क्या वादा था? वो वादा था टोल प्लाजा सरोर के पास, जिसके लिए इन्होंने कहा था कि भैया ये अगर नहीं हटा तो जेसीबी लगाकर इसको उखाड़ कर फेंक देंगे, हम ये लगने नहीं देंगे, ये लोगों के हित में नहीं है, ये लोगों को लूटा जा रहा है और ये गैर कानूनी तरीके से लगा। मैंने चिट्ठी लिख दी है नरेंद्र, माफ कीजिएगा, नितिन गडकरी जी को।
जेसीबी मशीन अभी भी इंतजार कर रही है। लोग खोज रहे हैं कि जेसीबी मशीन कहाँ है। कहीं ऐसा तो नहीं कि जेसीबी मशीन ही गुम हो गई हो, उसकी चाबी नहीं मिल रही हो स्टार्ट करने की, और Ravinder Raina जी उसी का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन नहीं, ऐसा नहीं था, क्योंकि ये केंद्र की नीति थी और स्टेट के नेताओं में इतनी पावर नहीं होती है कि वो इस तरह के जो टोल लगते हैं उससे उखाड़ कर बाहर फेंक दिए जाए। ये सरासर भावनाओं के साथ खिलवाड़ था। जम्मू कश्मीर की आवाम के साथ झूठ बोला गया था और उन्हें आश्व-, झूठा आश्वासन दिया गया था, क्योंकि ये टोल लगना था, इसे कामयाब करवाने का यही एक तरीका था। तो क्या इसके पीछे रणनीति की एक रणनीति थी कि इसे कामयाब इसलिए, अ, कामयाब करवाने का यही तरीका है कि पब्लिक के साथ झूठ बोला जाए और कह देंगे जी जेसीबी से हम इसे उखाड़ देंगे, चिंता नहीं करनी। और चिंता वाकई उस वक्त तो लोगों ने नहीं की थी, हल्का सा विरोध किया था, लेकिन इनके आश्वासन के चलते वो विरोध भी इन्होंने खत्म कर दिया था। क्योंकि एक, एक अध्यक्ष, एक प्रदेश का भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष सीधा चिट्ठी लिखता है तो उससे बड़ा वादा और उम्मीद क्या हो सकती है। लेकिन वो वादा भी झूठा निकला। शायद यही वजह है कि Dr.Jitender Singh कह रहे हैं कि हमारी बिरादरी के कुछ लोग, हमारी बिरादरी के नेता झूठे वादे कर देते हैं और मुसीबत हमारे लिए आती है। ये लिस्ट मैं बता रहा हूं। दूसरा था जम्मू कश्मीर बैंक के एस्पिरेंट्स का, जो पीओ का था, लिस्ट निकल जाएगी जी, ब-, बाहर ये धांधली हुई है इसीलिए हमने ये फिर से करवाया है, आप देखिए लिस्ट निकलेगी, लिस्ट निकलेगी, लिस्ट निकलेगी। ऐसी लिस्ट निकली कि वो रिजल्ट ही इन्होंने क्रैश कर दिया, वो रिजल्ट ही नहीं निकालो, कहते जी ये न-, निकलेगा ही नहीं। ये वादा किया था, शायद इस वादे की तरफ भी वो इशारा करवा रहे कि जनाब मत कीजिए ऐसा वादा कि मेरे लिए मुश्किल यहाँ पर हो जाती है। लोग कहते हैं कि जनाब आप नरेंद्र मोदी जी के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलते हैं, क्योंकि आप पीएमओ हैं तो आप उनके ज़्यादा करीब रहते हैं, तो जनाब ये वादा पूरा करवाइए। तो शायद ये भी उनकी तरफ एक इशारा है कि ये वादा मत कीजिए। ये भी Ravinder Raina जी ने किया था। एस आर ओ ट्वेंटी फोर याद होगा, मेडिकल बच्चे जिनको निकाल, निकाल दिया गया था, याद है ना, ये डोडा, कठुआ मेडिकल कॉलेज, रजौरी, उन्होंने बूट पॉलिश तक, मतलब उनके बूट तक पॉलिश किए थे, उन्होंने जूते पॉलिश किए थे, प्रदर्शन किया, इनको भी आश्वासन दिया था टेंशन नहीं लेनी। टेंशन, वाकई टेंशन नहीं लेनी, क्योंकि नेताओं को क्यों टेंशन लेनी है। वो साबित तो कर दिया Dr.Jitender Singh जी ने कि भैया हमारे लोग झूठे वादे करते हैं। तो ये क्या झूठे नेता हैं? तो क्या अब जम्मू कश्मीर में उन नेताओं की जरूरत है जो सच बोले, बोलते हैं या जो सच बोलना जानते हैं, उन नेताओं को आगे किया जाएगा? जो झूठे आश्वासन नहीं देंगे उन्हें आगे किया जाएगा? ऐसे नेताओं की, अ, ज़-, ऐसे नेता हमें मिलेंगे?
जो पब्लिक को सच बताएंगे, हकीकत बताएंगे कि जनाब, ये जो वादे होते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ मौके की नज़ाकत को देखकर हम वादे करते हैं, हम आश्वासन देते हैं। ऐसे नेता, नेताओं की ज़रूरत है। कौन ऐसा नेता है जो इस इस तरह की नीयत रखता है या इस तरह से सच बोलेगा? शायद जतिंदर सिंह जी ये कह रहे हैं कि अब वो वक्त आ गया है कि जम्मू में नेताओं को बदला जाए, जनाब, ऐसे नेता लाए जाए जो सच बोले। ये झूठे आश्वासन, झूठा वादा ये करने वाले नेता नहीं चाहिए, क्योंकि मुसीबत में डाल देते हैं ये हमें। फिर आपको बताता हूँ, यहाँ पर जो ये जो डेली वेजर्स थे, पीएचई, पीडीडी, खासकर पीएचई, आपको याद होगा ना, हड़ताल की थी, वहां पर चले गए थे, वादा करके आए थे पक्का कर देंगे। आज तक आज तक वो बेचारे अभी भी वो कर रहे हैं प्रोटेस्ट की कभी कभी वो धमकी भी दे देते हैं कि जनाब हमारी मांगे नहीं मानी गई तो हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। कोरोना काल में इतना, इतनी मेहनत की, लेकिन किसी ने इस ओर ध्यान नहीं दिया। और इनमें से एक तो ऐसे थे जो इनको लीड करते थे, वही लीडर बन गए, क्योंकि लीडर ही बनाना जानते हैं ये। ये एक वादा, ये भी Ravinder Raina जी ने किया था। तो मैं इसलिए कह रहा हूं, नाम नहीं लिया, इशारा किस तरफ था, शायद इसी तरफ था। हम कोई मोहर नहीं लगा रहे, हम वादे की लिस्ट बता रहे हैं। और भी वादे थे, पता नहीं कौन कौन से वादे होंगे, जो हैं वो मेरे पास है, वो मैं बता रहा हूं। एक एनएचएम याद है ना, किस तरह से यहां पर एग्जीबिशन ग्राउंड जो प्रेस क्लब के साथ वहां पर आमरण अनशन पर बैठ गए थे, और उस वक्त भी Ravinder Raina जी ने वादा किया था कि मसला हल हो गया है, आप टेंशन मत लीजिए, सब कुछ हो जाएगा। और वो उसी वादे की उम्मीद में उन्होंने अपना अनशन भी तोड़ा और, और उसके बाद उन पर केसेस भी हो गए। ये भी एक नया वोट था उनके लिए। तो कितने ऐसे वो हैं, अब देखिए। और यहां पर हाँ, एक और एक वादा तो आपको बताना ही भूल गए, दिल्ली में ये गए स्टार कैंपेनर बनकर। ये भी जतिंदर <laughs> सिंह जी के लिए एक मुसीबत खड़ी हो गई होगी कि यहाँ से इतने स्टार स्टार वो वहाँ पे कैंपेनर बनकर गए भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। वहाँ पर दिल्ली में जब दिल्ली के चुनाव थे तो कह रहे थे केजरीवाल का बोरी बिस्तर गोल हो गया, यहाँ से उसको निकाल देंगे। उल्टा और ज्यादा मजबूत होकर वो वहां पे सरकार बना दी। यानी कि दिल्ली वालों को भी नहीं इन लोगों ने बख्शा, जम्मू वालों को तो खैर धोखा दे ही रहे थे, आश्वासन दे ही रहे थे, दिल्ली वालों को भी पता नहीं कौन सा ख्वाब दिखाया इन्होंने कि के, केजरीवाल की सरकार जो है वो हम हटा देंगे, बोरी बिस्तरा जो है उनका गोल होने वाला है, उनको भी गच्चा देकर आ गए। वो आई थी ना वो फिल्म पीके, फिरकी, जो फिरकी देने में बहुत माहिर है। और सबसे बड़ा वादा जिसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी की जो रणनीति है वो टिकी हुई है, जिसके दम पर भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि हम जम्मू में मजबूत होकर आएंगे और जम्मू की आवाम को एक स्वच्छ सरकार, मजबूत सरकार और राष्ट्रभक्त वाली सरकार देंगे। और वो जो वादा था, वो वादा क्या था? वो वादा यही था, वो जो वादा था, वो वादा यही था कि ये जो बागड़ बिल्ले हैं, ये जो पाकिस्तान से प्रेम करते हैं नेता, ये जो नेता जो है, जो गद्दार नेता हैं, इन्हें सलाखों के पीछे डाल दिया जाएगा। याद है ना, जब फारूक अब्दुल्ला साहब, उमर अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती, इनको नजरबंद कर दिया गया था, तो एक पत्रकार ने पूछा था कि जनाब, उनको बंद कर दिया, तो कह रहे थे, क्या आपको अच्छे नहीं लग रहे वो अंदर? और पूरी उम्र वो अंदर रहेंगे, वो बाहर नहीं आएंगे, उनके ऊपर केसेस चल रहे हैं, वो बाहर आ ही नहीं सकते, ये बागड़ बिल्ले अंदर रहेंगे। और सोचिए, बाहर भी आए, प्रधानमंत्री जी से मुलाकात भी की और कहा कि जाइए, तैयारी कीजिए, बहुत जल्द हम यहाँ पे डिलिमिटेशन जो रिपोर्ट है, जो कमीशन है, उसको हम कंप्लीट करेंगे, चुनावों की तैयारी कीजिए। तो ये इनके वादों की लिस्ट है। ना जाने कितने ऐसे वादे हैं जिन वादों को, आश्वासनों को लेकर जनता ने खूब ख्वाब देखे होंगे। कई युवाओं ने कहा होगा, सोचा होगा कि हाँ जी, अब हमारी भी नौकरी लग जाएगी, हमें भी सरकारी तनख्वाह मिलेगी, हम भी अच्छा काम करेंगे। वो वादे वादे रहे, वो झूठ का पिटारा निकला। और ये झूठ का पिटारा जो है, वो करार किसने दिया? वो Dr.Jitender Singh जी ने दिया, क्योंकि वो जब जब यहाँ पर आते हैं तो उन्हीं से सवाल भी पूछे जाते हैं कि जनाब, इतना कुछ भारतीय जनता पार्टी जो वादा कर रही है, आपके नेता इतना कुछ कह रहे हैं, तो आप कहाँ हैं, आप क्यों नहीं वो काम कर रहे हैं? तो उन्होंने अब इस समिट के जरिए कह दिया कि जनाब, मैं तो कर ही नहीं सकता, क्योंकि ये ऐसे ऐसे वादे करके आते हैं जो मेरे लिए या हमारी सरकार के लिए मुसीबत खड़ी कर देते हैं। तो अब जम्मू कश्मीर में भारतीय जनता पार्टी पर भी जो केंद्र के नेता हैं, जिन्हें उम्मीद है कि उनकी जो नीतियां हैं, जो केंद्र की नीतियां हैं, जो जम्मू कश्मीर में वो चला रहे हैं, कामयाब कर रहे हैं, उसके दम पर यहां पर सरकार बनाएंगे, तो क्या वो इन्हीं नेताओं पर अपने उम्मीद कर रहे हैं, जिन नेताओं पर Dr.Jitender Singh जी ने ही सवाल खड़े कर दिए हैं कि ये इतना झूठ बोलते हैं, इतना झूठ बोलते हैं, इतने झूठे वादे करते हैं, इतना आश्वास झूठे आश्वासन देते हैं कि हमारे लिए मुसीबत खड़ी होती है। तो जम्मू की आवाम, जम्मू कश्मीर की आवाम की अगर हम बात करें तो उसके पास कौन सा विकल्प है अगर भारतीय जनता पार्टी जो नेता यहाँ पर देगी, चलिए जी चुनावों में जिनको टिकट देगी, क्या यही झूठे वादा करने वाले यही नेता चुनाव लड़ेंगे और मुख्यमंत्री भी बनेंगे जितने भी है, क्योंकि इशारा जिसकी तरफ भी हो, लेकिन जो लिस्ट मैंने आपको बताई है, ये लिस्ट बाकायदा जम्मू कश्मीर बीजेपी यूटी के जो अध्यक्ष हैं उन्होंने ये वादे किए थे और ज़बरदस्त वादे किए थे। जेसीबी आज भी लोग उस जेसीबी को ढूंढ ढूंढ रहे हैं और वो टोल जो है वो आज भी बता रहा है कि कितना, मतलब इतना झूठा वादा किया इन लोगों ने कि आज भी वहाँ पर जब गुजरते होंगे तो Ravinder Raina जी को ही याद करते होंगे। पीएचई के जो एम्प्लॉय हैं वो भी याद करते होंगे कि Ravinder Raina जी किस वक्त किस मौके पर आपने हमारी हड़ताल रुकवाई थी। एनएचएम वाले भी कहते कहाँ कब आपने हमारा मतलब ऐसा क्या किया था, हम हमने ऐसा क्या गुनाह किया था कि आपने हमारा अनशन ही तोड़वा दिया। और उस समय उम्मीद की जा रही थी कि शायद इनका जो भी डिमांड्स है पूरी हो जाएंगी, तो फिर की देने में ये कामयाब है। ये हम नहीं कह रहे, ये Dr.Jitender Singh जी ने कह दिया। और अब ईमानदार और सच बोलने वाले और जो वादे को पूरा करने वाले ऐसे नेताओं की का इंतज़ार है जम्मू कश्मीर में। और देखना ही है कि भारतीय जनता पार्टी विधानसभा के चुनावों में कौन से ऐसे सच्चे और वादा पूरा करने वाले नेताओं को इस चुनावी घमासान में अब टिकट देगी, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल। फिलहाल इजाज़त दीजिए, नमस्कार।